जिस काम के लिए उनको यहां भेजा है उस जनता का भी विश्वास गात किया गया है कि देश से ज़्यादा उनके लिए दल है देश से बड़ा दल है देश से पहले प्रात्विता दल है आपको गरीब के भूख की चिंता नहीं है सत्ता की भूख यही आपके दिवाग पर सबार है डिटीजन डाटा प्रोटेक्शन बील यह बील अपने आप में देश के युवाओं के जजबे में जिस बात आज प्रमुक्सता से है उससे जुड़ा हुआ था आने वाला समय टेक्नलोलोजी ड्रीवन है आज डाटा को एक प्रकार से सेकंड ओइल के रुप में सेकंड गोल्ड के रुप में माना जाता है उस पर कितरी गंभीर चर्चा की ज़रोत थी लेकिन राजनीती आपके लिए प्राफिकता थी कई ऐसे भी थे जो गाओं के लिए गरीब के लिए दलीद के लिए पिछड़ों के लिए आदिवास्ति के लिए उनके कल्यान की चर्चा करने के लिए थे उनके भविश्च को साथ जुड़े हुए थे लेकिन इसमें इने कोई रूची नहीं है देश की जनता ने जिस काम के लिए उनको यहां भेजा है उस जनता का भी विश्वास गात किया गया है विपक्ष के कुछ दलों के लिए उनके आत्रंस उनके भावार से उन्होंने सिद्ध कर दिया है कि देश से ज़्यादा उनके लिए दल है देश से बड़ा दल है देश से पहले प्रात्विक्ता दल है मैं समझता हूँ आपको गरीब के भूख की चिंता नहीं है सत्ता की भूख यही आपके दिमाग पे सबार है आपको देश के युवाओं के भविश्य की परवा नहीं है आपको अपने राजनीति भविश्य की चिंता और मान्य अद्दक जी आप जूटे एक दिन सदन चलने भी दिया किस काम के लिए आप जूटे तो अभी स्वात प्रस्ताओं को जूटे और अपने कटर ब्रश्ट साथी उनकी शर्ट पर मजबूर हो करके और इस अविश्वास पर प्रस्ताओं पर भी आपने कैसी ठर्टा की है और तो मैं तो देख रहा हूं सोशल मेडियम आपके दरबारी भी बहुत दूखी है यह हाल है आपका और देख जी देखे मज़ा इस लिवेट का कि फिल्डिंग विपास ने और्गनाइज की लेकिन चोके छके यहीं से लगे और विपास नो कॉन्फिनेंज मोशन पे नोबाल नोबल पर ही चलता आगे चलता जा रहा है इधर से सेंचुरी हो रहे हैं उधर से नोबाल हो रहे है अद्धिक जी मैं हमारे विपास के साथियों से यही कहूंगा कब तैयर ही करकी क्यों नहीं आते जी तोड़ी मेहनत कीजिए और मैंने पांच सल दिया आपको मेहनत के निकली अठारा में कहा था कि तैजिस में आप आना जुरूर आना पांच सल भी नहीं कर वाया आप क्या हाल है आप लोगों क्या आप दारीद रहा कि अधिने अधिक जी विपस्ट के हमारे साथियों को दिखास की छपास की बहुत इच्छा रहती हो पर स्वाब हल्ग में है लेकिन आप यह मत भूलिए कि देश भी आपको देख रहा आप एक एक शब्द को देश गौर से सुन रहा है लेकिन हर बार देश को आपने निराशा के सिवाए कुछ नहीं दिया और विपश के रवये पर भी कहूंगा जीन के जीन के खुद के वही खाते बिगड़े हुए हैं जीन के वही काते खुद के बिगड़े हुए हैं वो भी हमसे हमारा हिसाब लिये फिरते हैं माने अध्यक जी इस अविश्वास प्रताव है कुछ चीचों ते ऐसी विचीतर अंदजर आई है जो नक पहले कभी सुना है ने देखा है ने कभी कलपना की है सबसे बड़े विपक्षी दल के नेता को बोलने की सुची में नामी नहीं था और पिछले उधान देखिया नाइंटीन नाइन में वाजपाई सरकार के खिलाब अविश्वास प्रताव आया सरत पवार साहब उस समय नेत्रुत्व कर रहे थे उन्होंने डिबेट का नेत्रुत्व किया 2003 में अटल जी की सरकार थी सोनिया जी विपक्ष की नेता थी उन्होंने लीड ली उन्होंने विस्तार से अविश्वास प्रताव रखा 2018 में खड़गेजी थे विपक्ष के नेता उन्होंने प्रमिनेटली विशे को आगे बढ़ाया लेकिन इस बार अधिर बाबू को क्या हाल हो गया उनकी पार्टी ने उन्हें बोलने का मोका नहीं दिया ये तो कल अमीद भाई ने बहुत बहुत जिम्मेवारी के साथ कहां कि भैई अच्छा नहीं लग रहा है और आपकी उदारता थी कि उनका समय समाब्त हो गया था तो भी आपने उनक को आज मोका दिया लेकिन गुड़का गोबर कैसे करना उसमें यह माहीद है मैं नहीं जानता हूं कि आखिर आपकी मजबूरी क्या है क्यों अधिर बाबू को दर किनार कर दिया लेगा पता नहीं कलकत्तर से कोई फोन आया हो और कॉंग्रेस बार बार कॉंग्रेस बार बार उनका अपमान करती है कभी चुनाओं के नाम पर उन्हें अस्थाई रूप से फ्लोर लीडर से हटा देते हैं बिट्टू जी हम अधिर बाबू के फती अपने पूरी संवेधना व्यक्ता करते हैं सुरेच जी जड़ा जोड़ा हस लीजिए आदेन्य अधिक जी किसी भी देश के जीवन में इतिहास में एक समय ऐसा आता है जब वो पुरानी बंदिसों को तोड़ करके एक नई उर्जा के साथ, नई उमंग के साथ, नई सपनों के साथ, नई संकल्प के साथ आगे बढ़ने के लिए कदम उठा लेता है 21 सदी का ये कालखन और मैं बड़ी गंबीरता से इस पवित्र लोगतंत्र के मंदीर में बोल रहा हूं और लंबे अनुभव के बाद बोल रहा हूं कि ये कालखन, सदी का ये वो कालखन है जो भारत के लिए हर सपने सिद्ध करने का अउसर हमारे चरण के लिए और हम सब ऐसे टाइम प्रियड में हैं चाहे हम है चाहे आप है देश के कोटी कोटी जन है ये टाइम प्रियड बहुत अहम है बड़ा महत्वपूं है बर्दत लजेव विस्व में और मैं शब्दों को भी बड़े विस्वात से कहना चाहता हूं कि ये कालखन जो घड़ेगा उसका प्रभाव इस देश पर आने वाले एक हजार साल तक रहने वाला तो कि ये रड़ेडर चाहता है झाल झाल